दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं बिहारबोट रिजल जारी करने से पहले टोपरों की घोशना करता है जहां दोस्तों सबसे पहले आप यहां पर देखिए इंटर के 5 टोपर चिनीद 6 केंद्रे से गई थी प्रैक्टिकल कोपिया तो दोस्तों पुरूप के तरुपर मैं आपको बता रहा हूँ हंदुस्तान पेज नमर 6 पे 24 मार्च जैने के दोस्तों आज ही का यह न्यूज पेपर है तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग जानेंगे आखिर कौन है वो टोपर टोपर की घोजना बिहारबोर ने दोस्तों कर दी है कितनी चात्रा है कितनी चात्रा है उसके बाद दोस्तों कितने को ग्रेस मार्च मिलने वाला है कितने इस बार दोस्तों पेंडिक जाने वाला है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि पलपल की अप्डेट आपका रिजल को लेकर सबसे पहले इक चैनल पे मिलता है पस सब बहुत हो गया क्या हुआ? मैं खुद की कोचिंग क्लासे स्टार्ट करना चाहती हूँ तो इसमें प्रॉब्लम क्या है? तो दोस्तों जसा कि आप लोग आपर देखिये मैं इसको जूमाउट करता हूँ तो फ़रा समय देजिए इसको परता हूँ उसके बाद पर लोग नेस्ट अपडेट के बारे में बात करेंगे यह अपडेट भी आपके लिए काफी इंपोर्टन है तो इंटर के 5 टॉपर चिनहित 6 केंदर से गई थी प्रैक्टिकल कोपिया इंटर के 6 परिक्षा केंदर से जीले के प्रिक्षारतियों की प्रैक्टिकल कोपिया बोट ने मंगाई है मंगोलवार को यह कोपिया बोट को भेज दी गई है इसके साथ ही जिले के पांच तोपर बच्चोओं को बूधवार को बोड में बुलाया गया है फूधवार को दोस्तो ठीक है वोड़ ने टोपर बच्चोओं की ठेयोरी और प्रैक्τικल का कौपियों विविर ने केंदरों से मंगाई थी वोट के ओर से सभी मोल्यागन केंद्र को मेल के माध्यम से वोट बारकोट की सूची भेजी गई थी तो दोस्तो मेल के माध्यम से सभी केंद्रों में बारकोट की सूची भेजी गई थी अब आगे देखें निर्शक को भेजनी थी तियोरी की कोपिया अन जिले की थी जो इस जिले में जाचने को भेजी गई थी तियोरी के साथ ही प्रेक्टिकल की कोपियां भी मंगाई गई थी प्रेक्टिकल की कोपियां उन इसकूल कॉलेज को भेजनी थी थी थोरा समय दिजे इसके साथ ही जीले के पांच क्रॉपर्स को बोट ने इंटर्यू के लिए बुलाया था, बोट की भेजी गई, यहां पर देखे दोस्तों, बोट की भेजी गई सुची के अनुसार टॉप पांच में से तीन छात्रा है और दो छात्रा है, तो तीन लड़की और दो लड़के ह बुलाने के साथ ही इंटर्यू को लेकर छात्रा अभिबागों के साथ ही अधिकारियों में भेजी गई थी, उसकता शुरू हो गई इन बच्चों को बुलाने के साथ ही यह नतिजा निकाला जा रहा था कि इंटर्यू की तैयारी अंतिन चरण में है, विबिन ने केंद्रो टोटल टोप 15 का खोशित कर दिया गया था, उसमें से दोस्तों टोप 5 में जो है 5 में से 3 छात्रा हैं थी और 2 छात्र थी, और दोस्तों इन लोगों का कोपी मुल्यागन सारा थी कम्पिलिट हो चुका है, और दोस्तों इन लोगों का नाम भी यहाँ पर आप दे सकते हैं, आपर में आर्टिकल में दिया गया है, भुलाया गया वोट, टोप 5 में से 3 छात्रा हैं और 2 छात्र रिजल की तैयार यंतिम चरण में क्योंदरों पर थियोरू की 100 जाती गई कोपिया मंगायी थी, थोरा दोस्तों समय दीजेए, उसके बाद फिर मैं आपको नेश्ट अप सुना रहा हूं, यहां पर दोस्तों देख सकते हैं, तह समय से इंटर्मेडियर और मैट्रिक परिक्षा का आयोजन कर बिहार बोट यानि कि बिहार विदाले परिक्षा समीति ने पुलेकिने काम किया है, अब एक कदम और आगे भरते में परिक्षा का प्रणाम जारी करने क की तैयारी चल रही है, यानि कि कभी भी आप लोगों का परिक्षा का प्रिक्षा का प्रिणाम जारी हो सकता है, इंटर्मेडियर की कोपियों का मुल्याकर का काम पूरा कर लिया गया है, इसी बीच इंटर्नेट मीडिया पर इंटर्मेडियर परिक्षा द्यारी की कोपियो वो बहुत ज्यादा आनद ले रहे हैं, जहां दोस्तों, मैं आप लोग को कह रहा हूँ कि इस तरह का कोपी भरने से क्या प्रोलम आ सकती है, तो दोस्तों देखिए, यहां पर अभी इस तरह का सोचल मेडिया पर वाइरल चल रहा है, कि बिहारगोर्ट में कभी अजब गजब जब आप कभी लोगडान, कभी शादी, कभी दोस्तों इस तरह का, तो दोस्तों इस तरह का कोपी इस तरह का रिजल जो है पेंटिंग जा सकता है, जहां दोस्तों, यहां तो बिहारगोर्ट का, अनि कि बिहारगोर्ट अद्रक्ष आनन किशोर का कहना, यहां तो कुछ भी म करता है उस टीचर पर जो आपका कोपी जांच कर रहे हो अगर दोस्तों वह रिक से लेकर कि आपका कोपी पास कर देता है तो फिर सही है अब चलिए दोस्तों बात करते हैं जैसे कि मैं सुबह के वीडियो में भी आप लोगों को बताया था कि पिछले बार दोस्तों 3 लाग और 10 में 46 यार गरेस मांग देने के बाद पास किया गया था तो दोस्तों अनुमान तक ही जा रही है कि वीःरबोट अधक्षा आनंद किशूर जी का कहना है कि पिछले बार 82% चात्र पास हुए थे तो दोस्तों इस बार कहा जा रहा है कि 90% के करीब इस बार चात्र पास हो है अगर वो 380 नमर 390 नमर लेके आ रहे हैं तो दोस्तों उसको डारेक 51 कर दिया जाएगा वहें में दोस्तों अगर किसी subject वो फेल कर रहा है पहले क्या था कि अगर 30 पे 5 marks है ठीक है 30 नमर पे 5 marks है अगर वो 25 लेके आ जाता था तो दोस्तों उसका क्या होता था उसको जो 5 ऊपको डारेक नमर देकर पास कर दिया जाएगा तो दोस्तों अब बात करते हैं 12 रिजल को लेकर दोस्तों देखे सारा चीज पूरा हो चुका है उस प्या करना है बस सिंपल कुछी धिर में इस चैनल पर आपको लाइब बता ही जाएगा कि कब रिजल जा रही होगा वद जिस समय भी होगा आपको इस चैनल पर चेक किया जाएगा लेकर दोस्तों कभी भी या तो साम को साथ बजे, छे बजे, चार बजे या फिर दोस्तों कभी भी चारी हो सकता है आप लोगों का ट्वल का रिजल तो दोस्तों यही थी आज की बड़ी बड़ी अपडेट जो कि मै जय भारत